हेलो बेटों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। तो बेटा हम लोग आज बात करेंगे CLASS-12TH का जो फिजिक्स है बेटा एसी, और एसी में बेटा एक टॉपिक है जिसका नाम है LC oscillations. ठीक है, तो बेटा हम लोग अभी LC oscillation की बात करेंगे और LC oscillation से पहले हमने बहुत सारे टॉपिक्स पे चर्चा करी है। तो बेटा आप प्लेलिस्ट में जाके वो चेक कर सकते हैं कि हमने क्या क्या टॉपिक की चर्चा की है जिसका प्रयोग हम इन दोनों इसके अंदर करेंगे। ठीक है, तो जैसा कि बच्चे इस टॉपिक का नाम है LC oscillations, यानी कि इसमें एल और सी दो चीज़ों की बात आती है बेटा। ठीक है, इसको दूसरे अर्थ का अनर्थ नहीं करना है हमें। ठीक है, हमें बस फिजिक्स के हिसाब से चलना है। ठीक है बेटा, आसपास के बोलचाल के भाषा के हिसाब से चलेंगे तो कुछ और ही मतलब निकल जाएगा, लेकिन हम उसकी बात नहीं करेंगे। हम लोग सज्जनता के साथ LC के ऊपर चर्चा करेंगे कि LC का मतलब क्या है बेटा। ठीक है, तो L का मतलब होता है बेटा इंडक्टर और C का मतलब होता है कैपेसिटर। ठीक है, तो एक ऐसी सर्किट जिसमें हमें L और यानी इंडक्टर और कैपेसिटर दोनों को एक साथ अटैच करना हो, जिसमें कैपेसिटर को हम फुली चार्ज कर दें फर्स्ट टाइम में, यानी एक बार हम कैपेसिटर को फुली चार्ज कर दें और फिर जब उसको कनेक्ट करें एक सर्किट के अंदर, यानी एक सर्किट के अंदर जिसमें इंडक्टर लगा हुआ है, तो उसके अंदर क्या घटनाएं घटती हैं बेटा, यही चीज़ हमें यहाँ पे देखने वाले हैं। ओके, अब देखते हैं हम लोग LC oscillation में आपको फिगर मैंने दिखा रखा है। यहाँ पे आपके C है, यानी कि C capacitance जिसमें चार्ज क्या स्टोर है, और ये है इंडक्टर बेटा। ठीक है, अब जब हम इसे आपस में कनेक्ट करेंगे तो जैसा कि भाई ये तो पहले से ही स्टोर है, और ये एक चीज़ गड़बड़ेशन हो गया बेटा। ठीक है, यहाँ पे इसका सीन ये होगा, ठीक है, और ये वाला सीन होगा हमको ये, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्लस माइनस के केस में ये गड़बड़ हो रहा था। चलिए, तो अभी हमने कैपेसिटर और इंडक्टर को आपस में कनेक्ट कर रखा है। अब घटनाएं क्या घटती हैं, तो बेटा जैसे ही कैपेसिटर, सबसे पहले कैपेसिटर क्या होता है, तो कैपेसिटर ये device which is use to store charge. ठीक है, सिस्टम को कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करने में कैपेसिटर क्या करता है, हेल्प करता है कैपेसिटर। अब बात करते हैं इंडक्टर। इंडक्टर क्या होता है भाई, तो इंडक्टर एक ऐसा डिवाइस है जो वर्क करता है लेंज लॉ के प्रिंसिपल पे, यानी कि ये एक टोरॉयडल कॉइल होती है, यानी लूप टाइप कॉइल होती है, जिसके अंदर जब इलेक्ट्रिसिटी पास करता है इसके अंदर से बेटा, तो यहाँ पे मैग्नेटिक रिजोनेंस प्रोड्यूस करता है। ठीक है, और यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड यानी चेंज इन फ्लक्स की वजह से यहाँ पे इंड्यूस ईएमएफ के वजह से इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होता है बेटा, ठीक है। क्योंकि भाई इंड्यूस ईएमएफ होगा तो उसको कोई अपोज करेगा, उसके कॉज को अपोज करेगा, और वही उसके कॉज के अपोजिशन ही जनरेट करेगा बेटा वहाँ पे इंड्यूस करंट, जो कि लेंज़ ने कहा था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा LC, यानी कि L और C, इन दोनों को कंबाइन को ही बोलेंगे बेटा हम लोग LC oscillation, ठीक है। तो अगर आपसे बेटा कोई पूछे कि what is LC oscillation, ठीक है, तो हम बोलेंगे जब हम किसी चार्ज कैपेसिटर को एक सर्किट में कनेक्ट करते हैं, ठीक है, एक सर्किट में कनेक्ट करते हैं जिसमें पहले से ही बेटा एक इंडक्टर लगा हो जो कि जिसकी रेजिस्टिविटी ना हो बेटा ना, मतलब जहां पे रेजिस्टेंस जीरो हो, ऐसा इंडक्टर उसके अंदर अटैच्ड हो, ठीक है, जिसके वजह से उसमें एक ऑसिलेशन प्रोड्यूस होगी, ठीक है बेटा। क्या होगा, ये ऑसिलेशन प्रोड्यूस होगी, एक फ्रीक्वेंसी जनरेट होगी, और वो फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड, ठीक है बेटा, वो फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड जो प्रोड्यूस होगी उसी को कहेंगे हम क्या, उसी को कहेंगे बेटा हम लोग LC oscillation, ठीक है। तो हम LC oscillation किसको कहते हैं, तो जब भी एक चार्ज कैपेसिटर को आप सर्किट में अटैच करो और सर्किट में अटैच करने के बाद उसके अंदर से हमें मिले फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड, और इन्हीं फ्रीक्वेंसी एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन को कहते हैं बेटे LC oscillation. सिंपल। तो आप LC oscillation को सिंपल ऐसे एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं, ठीक है। अभी क्या है कि हमने यहाँ पे बेटा शो करना है आपको कि कैसे है इसके अंदर सीन। तो यहाँ से बेटा सबसे पहले यहाँ से ये चार्ज कैपेसिटर है, जो ही कनेक्ट किया तो इसमें से करंट निकलेगा और निकल के इसके अंदर से पास होगी, और पास होगी बेटा तो इसके अंदर क्या प्रोड्यूस होगा आपको, इसके अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंजिंग होगी, यानी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, ठीक है। अब जैसे जैसे प्रोड्यूस होगा वैसे क्या होगा फिर, तो जब ऐसे सीन के देखो बेटा, ऐसे सीन है हमारे पास, ठीक है, ऐसे सीन है हमारे पास, और यहाँ पे हमने कैपेसिटर लगा रखा है। अभी देखो चार्ज यहाँ पे 3 थे निगेटिव और 3 पॉजिटिव थे, अब यहाँ पे 2 निगेटिव और 2 पॉजिटिव हो गए, यानी कि चार्ज क्या हो रहा है बेटा, चार्ज निकल रहा है उसके अंदर से in the form of current flow हो रही है, ठीक है, जिसके वजह से ये जो इंड्यूस ईएम यानी जो फ्लक्स है बेटा, जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, उसकी भी इंटेंसिटी क्या हो रही है, देखिए बढ़ गई, ठीक है बेटा, क्या हो गई, बढ़ गई। तो एक गौर करो, इस वाले के अंदर अभी चार्ज था, अभी फ्लो नहीं हो रहा था, और इसके अंदर यही फ्लो होना शुरू हुआ तो वहीं यहाँ से चार्ज की इंटेंसिटी कम हुई और ऊपर मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू होगी बढ़ गई बेटा, ठीक है। फिर कुछ देर में क्या होगा बेटा, यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में क्या होगा कि नेक्स्ट लाइन में हम एक और जब सर्किट की बातें करेंगे तो इसके अंदर कैपेसिटर में कुछ नहीं रह जाएगा, क्या जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा। और उस कंडीशन की वजह से यहाँ पे हमको क्या देखने को मिलेगा बेटा, यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा कि हम बहुत सारे मैग्नेटिक फील्ड के अंतर्गत में हम इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो बेटा, यहाँ पे जैसे रुका हुआ था तो सिंपल मैग्नेटिक फील्ड यानी कि करंट थोड़ा सा स्लो हुआ, फिर थोड़ा सा ज़्यादा हुआ और फिर सबसे ज़्यादा हुआ। उस समय कैपेसिटर में कोई भी चार्ज मौजूद नहीं है, यानी कैपेसिटर पूरी तरह डिस्चार्ज हो चुका है, ठीक है। तो ये चीज़ तो क्लियर है भाई कि कैपेसिटर पूरी तरह डिस्चार्ज हो गया बेटा, ठीक है। अब डिस्चार्ज हुआ है तो किसको दिया है, तो सर्किट में तो इंडक्टर लगा है। और इंडक्टर का काम होता है कि मैग्नेटिक फील्ड को अपने अंदर स्टोर करके रखना, और जब मैग्नेटिक फील्ड स्टोर करने का सीन है कि उसके अंदर से मैग्नेटिक फ्लक्स की चेंजिंग होगी बेटा, और मैग्नेटिक फ्लक्स की जो चेंजिंग होगी उसके वजह से हमें इंड्यूस ईएमएफ मिलेगा, इंड्यूस ईएमएफ से फिर इंड्यूस करंट मिलेगा, और वो करंट क्या करेगा बेटा, फिर से इस कैपेसिटर को चार्ज कर देगा। तो ये चीज़ें होंगी, यानी सबसे पहले ये मिला हमें, उसके बाद देखो इस वाले केस में इस let's suppose यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 3 बेटा, यहाँ पे 0 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 1 है और यहाँ पे 0 है और यहाँ पे पूरा 3 है, ठीक है। यानी कंडीशन मतलब इधर C की वैल्यू ऐसे से घट रही है, वैसे L की वैल्यू क्या हो रही है बेटा, बढ़ रही है, ठीक है। ये था पहला राउंड। अब दूसरा राउंड क्या होगा, अब L की वैल्यू घटेगी और C की वैल्यू क्या बेटा, बढ़ेगी। तो ये जो आप देख सकते हो बेटा, ये जो लूप बन रहा है देख लो ना, सबसे पहले ये, फिर ये, फिर ये होगा और फिर ये होगा, यानी ये लूप आपस में बेटा कॉन्टिन्यूसली क्या करती रहेगी, मोशन में रहेगी। और जिसके वजह से नेट अगर हम देखें कि इस केस में बेटा कोई भी एनर्जी का लॉस नहीं हो अगर, तो इस केस में जो ऑसिलेशंस बनते हैं बेटा वो बनते हैं अनडैम्प्ड ऑसिलेशन। अब अनडैम्प्ड ऑसिलेशन का मतलब क्या होता है बेटा, ऑसिलेशन का मतलब होता है जहाँ पे हमको वेव्स के फॉर्म में, वेवलेंथ के फॉर्म में वैल्यूज मिले। तो देखो इसको कहते हैं बेटा, तो ये हो गया वेवलेंथ के फॉर्म में। अब ये है अनडैम्प्ड। अनडैम्प्ड करने का मतलब, डैम्प्ड कहने का मतलब बेटा ना कि पहली बार में तो बहुत ऊपर जाएगा, फिर धीरे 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 खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला केस कब आता है, जब एनर्जी लॉस होती है, ठीक है। जब एनर्जी लॉस होती है तो ऑसिलेशंस हमारे ऐसे बनते हैं जिसमें फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड शुरू में तो हाई होते हैं, फिर समय के साथ क्या हो जाते हैं, घट जाते हैं, क्योंकि भाई एनर्जी लो हो रही है। लेकिन अनडैम्प्ड ऑसिलेशन में क्या होता है बेटा, अनडैम्प्ड ऑसिलेशन में ना ही फ्रीक्वेंसी घटती है, ना ही वेवलेंथ घटता है, ना ही एम्पलीट्यूड घटती है, कुछ नहीं घटता है। इसकी वजह से हमको कांस्टेंट ग्राफ यहाँ पे मिलता रहता है और इस तरह का ऑसिलेशन बेटा अनडैम्प्ड ऑसिलेशन। तो LC oscillations also follow undamped oscillations according to theory, ठीक है बेटा। थ्योरी के हिसाब से तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये अनडैम्प्ड ऑसिलेशन शो करता है। क्या ये सही में शो करता है? बात को गौर नहीं करना, क्योंकि जैसा कि हम थ्योरेटिकली बात करें तो ये हमें देखा कि ना ये वाला एनर्जी इसको ट्रांसफर करेगा, ये वाला इसको ट्रांसफर करेगा, ये वाला इसको करेगा, इसको करेगा, और ऐसे हम देखें कि ओवरऑल देखें तो कहीं पे भी एनर्जी का लॉस है ही नहीं। इसका मतलब हमको कांस्टेंट में हमको अनडैम्प्ड ऑसिलेशन निकल के वहाँ से मिलेगा। क्या ऐसा होगा सही में? तो बेटा ऐसा नहीं होगा। क्यों ऐसा नहीं होगा भाई? तो ऐसा इसलिए नहीं होगा बेटा क्योंकि हम किसी भी तरह के सर्किट में हम देखते हैं कि वहाँ पे रेजिस्टेंस मौजूद होता है। हम चलो मान लेते हैं बेटा कि सर्किट में रेजिस्टेंस मौजूद नहीं भी है, ठीक है, हम मान लेते हैं कि रेजिस्टेंस जीरो है, ठीक है, मान लेते हैं कि सिल्वर का प्रयोग किया जिसमें रेजिस्टेंस की वैल्यू नेग्लिजिबल है, लेकिन फिर भी ये जो रेजोनेंस कंडीशन बनता है, इस कंडीशन में बेटा हीट के फॉर्म में, मैग्नेटिक फील्ड रेजोनेंस के फॉर्म में, उसके बाद बेटा लाइट के फॉर्म में और एटमॉस्फेरिक, ये सब इंटरेक्शंस उसके ऊपर होते हैं, ठीक है बेटा, और जिसकी वजह से हमें LC oscillations में एक्यूरेट एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी नहीं मिलती है बेटा, ठीक है, यानी हमें अप्स एंड डाउन्स निकल के देखने को मिलते हैं। क्योंकि भाई ये बात तो क्लियर बेटा कि हमारे अर्थ पे या हमारे सिस्टम्स के अंदर कोई भी चीज़ आइडियल कंडीशन में नहीं रह सकती, और जो अभी हम लोग चर्चा कर रहे हैं LC oscillation का, अकॉर्डिंग टू थ्योरी ये है आइडियल कंडीशन। यानी आइडियल कंडीशन में ये होता है बेटा सब कुछ साथ साथ हो रहा था, मतलब सब कुछ एकदम रियल में हो रहा होता है, जबकि ऐसा होता नहीं है रियल लाइफ में, ठीक है, सब कुछ हो रहा था बिल्कुल एकदम लाइन से, और रियल लाइफ में ऐसी होती नहीं है क्योंकि रियल लाइफ में बहुत सारी बातें एक्स्ट्रा फैक्टर्स भी उसमें अफेक्ट करती हैं, और वही एक्स्ट्रा फैक्टर्स की वजह से बेटा हमको अनडैम्ड नहीं, कैसा ऑसिलेशन मिलता है, डैम्प्ड ऑसिलेशन निकल के वहाँ पे आता है बेटा, ठीक है, in the form of frequency हम इसको डील करते हैं, ठीक है। तो जो भी LC oscillations होते हैं उसमें हम जब भी डीलिंग करते हैं बेटा, जब भी एक्सप्रेशन निकालते हैं तो उसे हम फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये था बेटा जो सीन था हमारे सामने कि <clears throat> जैसे कि क्या कंडीशंस हैं कि भाई ये जो हम LC oscillation थियोरेटिकली पढ़ रहे हैं, क्या ये सही में अनडैम्प्ड ऑसिलेशन शो करते हैं, क्या ये हमेशा अपने स्पीड इंटेंसिटी को फॉलो करके रखते हैं? तो ऐसा नहीं है बेटा, थियोरेटिकली ऐसा पॉसिबल नहीं है। एक तो पहला रेजिस्टेंस का केस हीट के फॉर्म में रिलीज कर सकते हैं, और दूसरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेजोनेंस यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेस्टिंग, डैम्पिंग जिसको कहते हैं बेटा, वो भी चीज़ इसके अंदर ऑर्डर हो सकती है। जैसे गौर करो बेटा कि अगर <clears throat> एक जगह से मान लो एक टीवी में बेटा क्या होता है ना, पहले जब सादे पहले ज़माने में जो टीवी होती थी ना तो ब्लैक एंड वाइट टीवी होती थी, तो क्या होता था ना कि टीवी में अगर एक जगह मान लो कि पहले भाई लोग डीटीएच तो होता नहीं था, तो VCR या DVD use करते थे घर में फिल्म देखने के लिए, या फिर कोई ऐसे कि मान लो रामायण आ गया फिर रामायण देखने के लिए, महाभारत देखने के लिए, तो वहाँ पे लगा देते बेटा। तो होता क्या था कि सादे टीवी की क्वालिटी होती थी कि वो रेडियो फ्रीक्वेंसी को अटैच कर लेती थी अपने अंदर। तो जब भी चलती थी बेटा ना, तो अपने आसपास ना रेडियो ट्यून कर देती थी, अपनी फ्रीक्वेंसी की ट्यूनिंग को क्या करती थी, बढ़ा देती थी, जिसकी वजह से अगर बगल में उसके सटे हुए कोई और भी सादी टीवी है तो वो चीज़, वो प्रोग्राम जो इस वाले टीवी पे चल रही है वो उस वाले टीवी बेटा बाय डिफ़ॉल्ट चलती थी। यही था बेटा ट्यूनिंग रेडियो फ्रीक्वेंसी, जो कि LC oscillations की वजह से होते हैं, ठीक है। तो अगर वहाँ पे वेस्टिंग नहीं होता तो हमें दिखाई नहीं देती, इसका मतलब बेटा वहाँ पे वेस्टिंग होती है, LC oscillation में लॉस होता है, जिसकी वजह से हमें डैम्ड ऑसिलेशन निकल के वहाँ से आते हैं बेटा, ठीक है। तो ये था बेटा हमारे LC oscillations का टोटल थ्योरेटिकली पार्ट, जो कि हमने आपको बताया था कि भाई LC oscillations होते क्या हैं, ठीक है बेटा। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम इससे LC oscillation की थ्योरी से हो तो आप हमें ज़रूर कांटेक्ट करेंगे। व्हाट्सएप चैट, कमेंट बॉक्स खुले हैं, आप उसमें ज़रूर सवाल पूछ सकते हैं बेटा अपनी तरफ से, तो हम उसके लिए आंसरेबल रहेंगे, ठीक है। अब बेटा इसमें नेक्स्ट आता है इसका एक्सप्रेशन। तो इसके मैथमेटिकल एक्सप्रेशन का डेरिवेशन होता है, ठीक है। तो इसके डेरिवेशंस तो हम बेटा नेक्स्ट एपिसोड्स में LC oscillations के डेरिवेशंस को देखने की कोशिश करेंगे कि आखिर इसकी जो डेरिवेशन होता है उसको प्रूव कैसे करके और इसकी फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को हम निकाल के बताएं कि आखिर इन LC oscillations की फ्रीक्वेंसी कैसी कितनी होती है और किस पे किस पे डिपेंड करती है बेटा, ठीक है। उसके साथ में हम एनर्जी कंजर्वेशन की भी एक्सप्रेशन को निकालने की कोशिश करेंगे बेटा उसके अगले एपिसोड में। तो अभी हम मेरा लाइन से LC oscillations का ही दिन चलने वाला है, तो मिलेंगे बेटा नेक्स्ट इसके एक्सप्रेशन थ्योरम के साथ। जय हिंद।